नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। देख रहे हैं ज्योतिष दिशा सत्य की राह। मैं हूं आपके साथ आपका astrofriend santosh santoshi. और होली की बहुत सारी हार्दिक शुभकामनाएं हमारे समस्त दर्शकों को, जितने भी हमारे सोशल मीडिया पर हमको फॉलो करते हैं और ज्योतिष विज्ञान को जीते हैं, ज्योतिष विज्ञान में रमते हैं और ज्योतिष को अपने हृदय से आत्मसात करते हैं। आप सबको होली के पावन पर्व की बहुत बहुत सारी शुभकामनाएं। ठाकुर जी, बिहारी जी, राधा रानी आप सबके जीवन में सदैव प्रेम के रंगों का फुहार छिड़काती रहे, हम ऐसी प्रार्थना करते हैं। होली का यह पावन पर्व आप सबके जीवन में सकारात्मकता की आंधी हमेशा लेकर के आए, ऐसी हम प्रार्थना करते हैं। आइए शुरुआत करते हैं आज के ज्योतिष दिशा की।
नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति ज्योतिष दिशा सत्य की राह।
चैत्र माह कृष्ण पक्ष प्रतिपदा तिथि है आज शाम सात बजकर बयालीस मिनट तक। चंद्रमा आज सिंह राशि में सुबह आठ बजकर बावन मिनट तक, इसके बाद कन्या राशि में प्रवेश। नक्षत्र रहेगा उत्तरा, योग रहेगा शूल। तदनुसार दिनांक 8 मार्च दिन बुधवार। बुधवार को राहु काल का समय नोट कर लीजिएगा, दोपहर 12 से एक बजकर तीस मिनट तक, और गुलिक काल का समय रहेगा सुबह साढ़े दस से बारह बजे तक। गुलिक काल में नया और शुभ काम आरंभ किया जा सकता है, मतलब आप होली खेलना सुबह साढ़े दस बजे के बाद आरंभ कर सकते हैं। बहुत संभाल कर, किसी से शत्रु भाव नहीं, सबसे प्रेम भाव, ये भाव ही आपके लिए जीवन का उद्देश्य बनेगा और आप हर कदम पर आगे बढ़ेंगे। आइए शुरुआत करते हैं अब आज की दिव्य भविष्यवाणी की। मेष राशि, हर कदम। अच्छा, आज जो राशिफल है ये अलग-अलग तरह से ना बता करके मैं समूह में बता रहा हूँ और आज ज़्यादा समय ना लेकर के बहुत शॉर्ट में आप सबको हम राशिफल प्रस्तुत करेंगे। मेष वालों के लिए दिन बहुत उत्तम रहेगा। आज चंद्रमा की स्थिति आपके छठे भाव में रहेगी। थोड़ा सा अपने आप पर, स्वास्थ्य पर ध्यान देते हुए रंगों का यह त्यौहार सेलिब्रेट करिए, अपनों का प्यार ग्रहण करिए और राहु को प्रणाम करिएगा। भाग्य आप सबका चमकेगा। आज सब कुछ, सब रंग आज शुभ हैं और सब भाग्य आपके लिए परम पावन, पुनीत और कल्याणप्रद रहेगा।
वृषभ राशि की बात कर लेते हैं तो चंद्रमा की स्थिति आज आपके पंचम भाव में है, लिहाजा स्थितियां आठ बज के बावन मिनट तक सिंह चतुर्थ में, उसके बाद पंचम में कन्या राशि में चंद्रमा का प्रवेश। तो हम कन्या को ही लेकर के चल रहे हैं, आठ बावन के बाद का ही लेकर चल रहे हैं। नक्षत्र उत्तरा रहेगा आज। तो पंचम में चंद्रमा वैसे भी आप सबको, आप मतलब वृषभ वालों के लिए बहुत पुनीत रहेगा, बहुत पावन रहेगा और बहुत प्रसन्नता रहेगी, प्रेम बहुत रहेगा आज। आपसी तालमेल की स्थिति बहुत अच्छी रहेगी, एक दूसरे को समर्पित रहेंगे आप, परिवार में खुशी का वातावरण रहेगा, मन प्रसन्न रहेगा। थोड़ा सा पेट से परेशान रहेंगे तो खान पान पर आज खास ध्यान रखिएगा। मिथुन राशि, 8 मार्च होली का दिन बहुत कल्याणप्रद है। चंद्रमा आज मिथुन राशि वालों के चतुर्थ में आ जाएंगे और लिहाजा चतुर्थ भाव में चंद्रमा आकर के आपके मन को प्रसन्न करेंगे। आपका अंतर्मन आपका बहुत प्रसन्न रहेगा, आज किसी तरह की दिक्कत नहीं रहेगी। प्रसन्नता के साथ ही आप खूब कदम बढ़ाएंगे और किसी तरह की चिंताओं से मुक्ति प्राप्त करते हुए आज हृदय में सौहार्द की अभिवृद्धि प्राप्त करेंगे। कर्क की बात करें तो तृतीयस्थ चंद्रमा मन को थोड़ा सा खिन्न करेगा, भाई बहनों के बीच विवाद या विषाद की स्थिति पैदा हो सकती है, तो अपने वाणी पर अंकुश रखिएगा। बहुत ज़्यादा सोचने की आवश्यकता नहीं है, बहुत ज़्यादा चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। थोड़ा सा अपने आप को प्रेजेंटेबल करते हुए और मानसिक रूप से खुद को मजबूत रखने का प्रयास करिएगा। अब बात कर लेते हैं हम सिंह राशि की। तो सिंह राशि वालों के लिए आज द्वितीयस्थ चंद्रमा रहेंगे। वाणी से आपको बहुत कंट्रोल रखना होगा, वाणी पर बहुत ज़्यादा बोलना नहीं है आज, किसी पर बहुत ज़्यादा बोल करके उनको खिन्न न कर दीजिएगा। तो द्वितीयस्थ चंद्रमा अनावश्यक अपव्यय भी करता है, लेकिन फिर भी कुटुंब में खुशी का वातावरण रहेगा, खुशहाली रहेगी, कुटुंब में किसी प्रकार की दिक्कत, कोई परेशानी नहीं दिखाई देती है। बात कन्या राशि की करें तो आठ बज के बावन मिनट के बाद चंद्रमा का आपकी राशि में प्रवेश होगा। जैसे ही नौ बजेगा आपका मन प्रसन्नचित हो जाएगा। चंद्रमा आज आपकी राशि में आएंगे, चंचलता बढ़ेगी, स्नेह बढ़ेगा, आज प्रेम संबंधों में प्रगाढ़ता आएगी, औरों का प्यार मिलेगा, धन की स्थिति अच्छी रहेगी और कोई प्रिय समाचार आपके मन को प्रसन्न कर जाएगा। तुला राशि की चर्चा कर लें तो तुला राशि वालों को थोड़ा सा आज संयम बरतने की आवश्यकता, क्योंकि द्वादश में चंद्रमा की उपस्थिति, खर्च बढ़ेगा और अचानक से किसी के साथ विवाद की स्थिति ना आए, इसके लिए अथक प्रयास करिएगा। बात वृश्चिक की करें तो एकादशस्थ है चंद्रमा, आज आठ बज के बावन मिनट पे एकादश भाव में चंद्रमा का प्रवेश हो रहा है। लाभ के रास्ते खुलेंगे, मस्तिष्क थोड़ा सा बिजनेस की तरफ जाएगा, कुछ स्ट्रेटजी बन सकती है, कुछ योजनाएं बना सकते हैं आप। पंचम पर चंद्रमा की दृष्टि आपके पंचम भाव को मजबूती दे रहे हैं। पंचम भाव पर मीन राशि है जहां बृहस्पति है, तो आज ज्ञान सौहार्द आदि की वृद्धि भी रहेगी।
बात करें कि अगर हम धनु राशि की, तो थोड़ा सा यहाँ स्थिति दशमस्थ चंद्रमा की रहेगी, तो अनावश्यक रूप से काम का बोझ सताएगा, प्रेशर फील करेंगे, ये करना है, ये भी करना है, यहाँ चले जाएं, वहाँ कर लें, बहुत सारी चीज़ें एकदम से उलझी उलझी सी लगेंगी आपको। तो थोड़ा सा लोगों का साथ लेने का प्रयास करें। परिवार में आपके कारण कोई विवाद और विषाद ना पैदा हो, इसके लिए भी आपको प्रयास करना होगा और ये आपकी वजह से ही हो सकता है। तो यहाँ पर आपको फोकस करना है, कंसंट्रेट करना है और चिंताओं से अपने आप को मुक्ति देना है। बात कर लें अब हम मकर राशि की, तो नाइन्थ हाउस में चंद्रमा का प्रवेश होगा पंचम से, तो स्वास्थ्य अब आज ठीक ठीक फील करेंगे। जो दिक्कतें थी, परेशानियां थी, वहाँ से मुक्ति मिलेगी। पत्नी के साथ रिश्ते में मधुरता आ जाएगी। माता आज आपकी बात को समझ जाएंगी और कार्य क्षेत्र भी आज आपका आ, मतलब आपका दबदबा वहाँ पर भी बना हुआ है। तो मिला जुला करके मकर राशि वालों के लिए हर चिंताओं से मुक्ति, भाग्य स्थान पर चंद्रमा का आगमन जब नौ बजे के लमसम में होगा तो सब कुछ ठीक ठीक होने लग जाएगा। बात करें अगर कुंभ राशि की, तो यहाँ पर अष्टम में चंद्रमा अचानक से प्रवेश करेंगे तो मन थोड़ा विषाक्त रहेगा। अब क्या करें, अब क्या करें, अब क्या करें, इसी चीज़ में चिंतित रहेंगे आप। ये चिंताएं आपको परेशान कर सकती हैं। इन चिंताओं के कारण ही आपके लिए समस्याओं का सबब रहेगा और आप परेशानी में पड़ सकते हैं, जिसके कारण आपको कुछ न कुछ उलझन बढ़ता हुआ दिखाई देगा। इसके कारण आपके लिए मुश्किलें आ सकती हैं। आपको इस पर फोकस करना है और आप अगर फोकस करते हैं तो सब कुछ ठीक किया जा सकता है। अगर आप लापरवाही करेंगे तो परेशान रहेंगे, मन विषाक्त होगा, होली का समय सब कुछ खराब लगने लगेगा। अष्टम में चंद्रमा अचानक से प्रवेश है आठ बजकर बावन मिनट पर। चर्चा करें अगर हम मीन राशि की, तो यहाँ पर चंद्रमा आपके सातवें में प्रवेश करेंगे तो गुप्त दुश्मन धराशायी हो जाएंगे और आपके अंदर की प्रसन्नता बाहर आ जाएगी और उसी प्रसन्नता के अंतर्गत आप सब कुछ सहज और शुभ स्थिति में ला देंगे। आपके लिए बहुत सारी स्थितियां बहुत सकारात्मक और प्रसन्नतादायक रहेंगी। आप हर प्रकार से प्रसन्नतापूर्वक कदम बढ़ाएंगे और आप मजबूती प्राप्त करेंगे। बात करें अगर हम आगे, तो एक उपाय हम मेष से लेकर मीन तक वालों के लिए बताएंगे। होली स्पेशल उपाय है ये, आप सब लोग कर लीजिएगा। चंद्रमा आ चुकी कन्या राशि में प्रवेश कर रहे हैं नौ बजे के लमसम में सुबह। तो कन्या राशि अर्थात बुध, और यहाँ चंद्रमा के साथ बुध का संबंध होता है। तो छोटी उंगली में ध्यान दीजिएगा, एक सफ़ेद धागा बांध लीजिए, ये आज की सक्सेस की भी मान सकते हैं, यही है आज की सक्सेस की। सफ़ेद धागा यहाँ पर बांध लीजिए और उसमें तुलसी की पत्ती का रस लगा लीजिएगा। पूरा दिन आपका बहुत स्नेह के साथ बीतेगा, सकारात्मक बीतेगा। शाम को इसे खोलकर कहीं पौधे के नीचे डाल दीजिएगा। भगवान गणेश का ध्यान करें। ओम गं गणपतये नमः, ओम गं गणपतये नमः, ओम गं गणपतये नमः, जितना हो सके इस मंत्र का जाप करें, सब कुछ आपके लिए सकारात्मक रहेगा। आगे बढ़ते हैं और अब चर्चा कर लेते हैं आज का भाग्याक्षर। मेष राशि, वा अक्षर वृषभ था मिथुन, ता अक्षर कर्क, च सिंह, भ अक्षर कन्या, वा तुला, ह अक्षर वृश्चिक, स धनु, य अक्षर मकर, ल कुंभ, च अक्षर मीन, न। शुभ भाग्याक्षर है ये। सादे चौकोर कागज पर लिखना भर होता है और फिर दिन का शुभारंभ करना है। अब चर्चा कर लेते हैं जिनका आज शुभ जन्मदिन है, 8 मार्च को। हमारी तरफ से शुभकामनाएं, आयुष्मान भव है। प्रयोग के तौर पर आज 2 नीम के पौधे कहीं सार्वजनिक जगह पर लगाकर किन्हीं 3 लोगों को भोजन करा दीजिएगा। और अगर आज आपकी मैरिज एनिवर्सरी है तो पति पत्नी बैठकर घर पर ही एक माला महामृत्युंजय मंत्र का जाप करें और किसी कन्या के विवाह में मदद कर दें। बहुत सारी शुभकामनाएं होली के पर्व की आप सबको, जो भी हमारे दर्शक हैं, जितने भी हमारे दर्शक हैं, आप सबके लिए हमारी बहुत सारी शुभकामनाएं। धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया। नमस्कार, श्री राधे।
आचार्य विश्व प्रसिद्ध ज्योतिषाचार्य संतोष संतोषी जी ने अपने तेरह वर्षों के कठोर रिसर्च के बाद आप सबके खुशहाल जीवन के लिए लाए हैं एक अनमोल उपहार, ग्रहदीप। समस्त प्रकृति की शक्ति को अपने अंदर समेटे ये ग्रहदीप आप सबके जीवन में पूरी तरह से खुशियां ला सकता है। कैसी भी दशा, कैसा भी ग्रहों का हो दुष्प्रभाव, बस एक ग्रहदीप आपके जीवन को भर देगा खुशियों से। हर समस्या के लिए अलग-अलग ग्रहदीप, जैसे नौकरी के लिए सूर्य ग्रह दीप, व्यापार के लिए बुध ग्रह दीप, संतान के लिए संतान गोपाल, धन हेतु महालक्ष्मी, कर्ज कोर्ट विवाद मंगल ग्रह दीप, मॉडलिंग और एक्ट्रेस बनने के लिए शुक्र ग्रह दीप। तो अगर आपको भी खुशियों की चाह है, मंगवाइए अपना खास ग्रह दीप। दीप एक, खुशियां अनेक।